वेलकम फ्रेंड, स्वागत है हमारे YouTube channel Bhola Sah diesel mechanic में। फ्रेंड, आज जो वीडियो है हमारा tata BS 4 सिग्ना के ऊपर है और ये गाड़ी यूरिया नहीं खा रही है। हमारी गाड़ी चालक का कहना है कि ये गाड़ी यूरिया नहीं खा रही है। तो हम इसको folt code चेक करते हैं। सबसे पहले इनलाइन मिनी लगाता हूँ और लगाकर दिखाता हूँ आप लोग को कौन सा कौन सा इसमें folt code आ रहा है। तो चलिए इनलाइन मिनी को लगा कर मैं चेक कर लेता हूँ। और फ्रेंड, मैंने हर वीडियो में आप लोगों को बताया है कि आपके पास बिना लैपटॉप, बिना इनलाइन मिनी को कैसे आप लोग काम कर सकते हैं। जिस तरह से मैंने आसान तरीके से मैं वीडियो में बताता हूँ आप लोगों को और समझाता हूँ, आप लोग बिना लैपटॉप, बिना इनलाइन मिनी को भी काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन रिक्वायरमेंट पे ओके किया मैंने। उसके बाद जाऊँगा इंजन मॉडल पे। इंजन मॉडल पे जाने के बाद मेरे को folt code पे जाना है और यहाँ पे folt code में बता देता हूँ कि कौन सा कौन सा folt code इसमें आया हुआ है। तो यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं कि सत्ताईस बहत्तर बयालीस अड़तीस, यहाँ पे सत्ताईस बहत्तर आउटर नॉक सेंसर से रिलेटेड आ रहा है। और ये जो हमारा बयालीस अड़तीस है A C R dosing air exhaust से आ रहा है। और इकतालीस सतहत्तर ये हमारा folt code में आ रहा है, यानी इनएक्टिव एक्टिव में है ये। और इनएक्टिव में दो सौ इकतालीस है, उनचास अड़तालीस है, ये सारे हमारे इनएक्टिव में है। तो मैं सबसे पहले इसको क्लियर करता हूँ, यानी डिलीट करता हूँ और देखता हूँ हमारे पास कौन से बचते हैं, इसमें कितने folt code बच बच जाते हैं, उसी के ऊपर हम लोग काम करेंगे। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड, यहाँ पे मेरे पास तीन folt code बचे हुए हैं, सत्ताईस बत्तीस, सत्ताईस बहत्तर का कोड बचा हुआ है, बयालीस अड़तीस और इकतालीस सतहत्तर का। तो चलिए मैं इसको डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ और डिस्कनेक्ट करने के बाद मैं चलता हूँ, चेक कर लेता हूँ कि क्या इसमें फॉल्ट हमको मिलता है। तो फ्रेंड, आप लोगों ने देखा कि इकतालीस सतहत्तर, बयालीस अड़तीस और सत्ताईस बहत्तर तीनों कोड जनरेट हुए हैं इसमें। तो सत्ताईस बहत्तर कोड है, बयालीस अड़तीस है, ये तीनों कोड जनरेट हुए हैं। तो हम इसके ऊपर काम करेंगे, यानी वर्क करेंगे। तो सबसे पहले मैं ऊपर का कवर खोल लेता हूँ। कवर खोलने के बाद देख सकते हैं कि फ्रेंड, जो हमारा ये इकतालीस सतहत्तर का जो folt code है, यानी 4177, इसके कारण ये हमारी बयालीस अड़तीस आई है और सत्ताईस बहत्तर भी आई हुई है। तो हम इसी के ऊपर काम करेंगे। जब हमारा इकतालीस जो सतहत्तर का folt code है ये हमारा अगर सही हो जाता है तो हमारा बयालीस अड़तीस भी चला जाएगा और सत्ताईस बहत्तर भी चला जाएगा। तो मैंने ये हमारा सोनलाइज बल्ब बोलते हैं जिसको ए सी आर भी सिस्टम बोला जाता है इसको। तो मैं सबसे पहले इसको खोल लेता हूँ। देख, इसमें खोल कर मैं चेक कर लेता हूँ कि वोल्टेज हमारा कितना है।
तो इसमें मेरे को 24 और 12 वोल्ट दोनों मिलने चाहिए। अगर 24 12 वोल्ट दोनों मिल जाते हैं तो सही है, अगर नहीं मिलता है तो मुझे आगे वर्क करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मुझे 12.6 मिल गया है और दूसरे वायर में मुझे वोल्टेज नहीं मिल रहा है, तो यानी हमारा जो 24 वोल्ट का करंट है वो नहीं मिल रहा है। जो कि आप लोगों को बता दूं कि 12 वोल्ट का जो करंट है हमारा, जो वोल्टेज आएगा रेड में, रेड में जो है ब्लैक कलर की लकीर होगी उसमें हमारा 12 वोल्ट आएगा, और जो रेड में वाइट कलर की लकीर होगी उसमें हमारा 24 वोल्ट आएगा। तो यानी 24 वोल्ट नहीं मिल रहा है। तो मैं चलता हूँ सबसे पहले कपलर के पास में चलूँगा, वहाँ पे देखूँगा। तो यहाँ पे फ्रेंड दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को, रेड में ब्लैक कलर की जो हमारी लकीर है उसमें 12 वोल्ट आएगी और जो रेड में वाइट है उसमें हमारा 24 वोल्ट आएगा। तो मैं उसी के ऊपर काम करूँगा। यहाँ पे मेरे गियर बॉक्स के पास जो हमारी कपलर लगी होती है यानी हार्नेस लगी होती है, उसको मैं खोलता हूँ और खोलकर उसमें वोल्टेज चेक कर लेता हूँ पहले। तो मैं थोड़ी सी वायर को छील लेता हूँ, उसी कलर कोड के हिसाब से मुझे वायर यहाँ पे चेक करनी है। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि हमारी जो वोल्टेज है वो सही सप्लायर यहाँ तक आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर यहाँ तक सही आ रही है तो मुझे इसके आगे देखनी पड़ेगी, अगर नहीं आ रही है तो उसके आगे देखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस पॉइंट सेवन आ रहा है, ट्वेंटी एट सेवन आ रहा है। और मैं चल चलिए बारह वोल्ट भी चेक कर लेता हूँ कि बारह वोल्ट हमारा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे चौदह पॉइंट सिक्स आ रहा है, तो यानी यहाँ तक हमारा वोल्टेज सही है। तो यहाँ तक वोल्टेज सही है तो हम दूसरी तरफ देखेंगे कि कहाँ से हमारी फॉल्ट है, कहाँ से हमारा फॉल्ट मिलता है। तो यहाँ तक देख सकते हैं जो गियर के पीछे के भाग है वहाँ तक वोल्टेज सही आ रही है, यानी जो गियर के आगे भाग है उधर से आ रही है सप्लाई पीछे हमारी, तो वहाँ तक भी सही है। और फ्रेंड ये बता दूँ कि ये जो दो वायर है जब आगे की तरफ गई है तो दोनों रेड कर दिया है, एक तो ब्राउन कलर कर दिया है और एक बिल्कुल रेड है। और ऐसे चेक करने जाएंगे तो ये हल्की रेड होगी, यानी दोनों को दोनों रेड कर दिया है। ये हर गाड़ियों में ऐसा नहीं मिलेगा आपको, बहुत सी गाड़ियों में अलग-अलग वायरिंग दिया हुआ है, आगे जब बढ़ी है तो अलग दे दिया है। फिर से देख सकते हैं कि हमारा जो वोल्टेज है यहाँ पे हमारा चौदह मिल रही है, यानी वोल्टेज का इशू तो दिख नहीं रहा है। यहाँ पे जो चौदह पॉइंट का वोल्टेज हमारा मिल रहा है और दूसरा जो वोल्टेज है हमारा चौबीस वोल्ट का वो नहीं मिल रहा है। तो तकलीफ़ यही है हमारा। तो हम देखेंगे फिर से कहीं चेक करेंगे कि आगे कहीं मिल जाए तो मिल जाता है तो हम इसको folt code को सही करेंगे और आज आप लोगों को दिखाएंगे, डोजिंग करके भी दिखाएंगे, यानी यूरिया स्प्रे करके भी दिखाएंगे आप लोगों को। तो ये हमारी जो प्रॉब्लम जो है हमारी उसको सॉल्व करना है तो इसी तरह से हमको देखना पड़ेगा, वायरिंग चेक करनी पड़ेगी। यहाँ से भी मैंने उस उसी वायर को मैंने कट किया है। कलर कलर की वायर जो है, जो हमारी कलर है, मैंने बताया कि रेड में वाइट, उसमें हमारी 24 वोल्ट मिलनी चाहिए। तो मैंने यहाँ से कट करके थोड़ा देख लेता हूँ कि वोल्टेज हमारा सही है, यहाँ तक आ रही है कि नहीं आ रही है। तो यही है फ्रेंड, चेक करना पड़ता है। अगर इसमें हमारा 12 और 24 का वोल्टेज सही आ रहा है। मैंने बहुत सारी यूरिया के ऊपर वीडियो बनाई हुई है जो कि आप लोग देखे देखेंगे देखे भी होंगे और बहुत सारे फ्रेंड नहीं भी देखे होंगे। अगर नए हैं हमारे वीडियो पे तो हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हैं, इसका मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया। तो फ्रेंड यहाँ तक भी आ रहा है, यानी जो हमारा वाटर सेपरेटर फिल्टर है उसके पास में जो है वहाँ तक भी वोल्टेज हमारा सही आ रहा है। तो प्रॉब्लम है तो कहाँ से है, तो मैं ये वायरिंग को मैं खोज कर सही करूँगा। अगर मुझे बाईपास निकालना होगा तो मैं वहाँ से जो हार्नेस है हमारी गियर बॉक्स के पास, वहाँ से काट कर मैं यहाँ पे जोड़ सकता हूँ। तो चलिए यहाँ से भी मैं इसको कवर को निकालता हूँ और कवर निकाल कर मैं ओपन करता हूँ, फिर देखता हूँ यहाँ तक हमको प्रॉब्लम मिलता है कि नहीं मिलता है। नहीं मिलेगा तो हम वायर को बाईपास लेकर काम चला लेंगे। तो मैं इसका कवर खोल कर देख लेता हूँ। तो फ्रेंड शायद मुझे उम्मीद है कि ये प्रॉब्लम हमारी मिल चुकी है। यहाँ पे वायर देख सकते हैं कि ये काफ़ी सड़ चुकी है, इसके कारण ये हमारी वोल्टेज आगे नहीं जा रही थी। ये देख सकते हैं कि ये वायरिंग हमारी सड़ चुकी है। जो रेड में वाइट कलर की निशान थी, यानी 24 वोल्ट की जो हमारी वायरिंग है वो काफ़ी सड़ चुका है। तो मैं इसको छीलता हूँ और छील कर देखता हूँ कि वोल्टेज हमारा, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वोल्टेज हमारा कंप्लीट हो गया है। यानी वायर हमारी सड़ने के कारण जो गल गई थी वायर, उसके कारण हमारा वोल्टेज नहीं आ रहा था। तो चलिए मैं दोनों वायरों को थोड़ा थोड़ा छील लेता हूँ और छील कर मैं दोनों को जोड़कर फिर हार्नेस में चेक करूँगा कि हमारा वोल्टेज वहाँ पे सही हुआ कि नहीं हुआ। तो फ्रेंड मैंने वीडियो बहुत सारी बनाई है यूरिया के ऊपर और आप लोगों को, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने वीडियो देखा होगा। अगर नहीं देखा होगा तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी बना हुआ है, जाकर देख सकते हैं। और यूरिया में कुछ नहीं आता है, आप लोग बिना इनलाइन मिनी और बिना लैपटॉप का भी कर सकते हैं। बस आपकी वोल्टेज सही होनी चाहिए। किसमें कितना वोल्टेज आता है उसके ऊपर भी पहले वीडियो बना चुका हूँ। अब मैं चेक कर लेता हूँ कि हमारी 24 वोल्ट की जो करंट है वो हमारी सप्लाई हो रही है कि नहीं हो रही है। तो यहाँ पे फ्रेंड 24 वोल्ट हमारी मिल चुकी है, यानी 26.1 आ रहा है, तो यानी वोल्टेज हमारी सप्लायर जो है सही हो गया। तो मैं इसको क्या करता हूँ, थोड़ा सा सही से इसको कर लेता हूँ, टेपिंग भी कर लेता हूँ, टेप भी लगा लूँगा। इसको खुला नहीं छोड़ना है फ्रेंड, इसको अच्छे तरीके से वायर को बीट कर अच्छे तरीके से लगानी है। और ये जितने भी हमारी कपलर खुली है, यानी जो हमने इसका टेप अलग किया था इसका, सबको मैंने टेपिंग करूँगा, सही से टेपिंग करूँगा ताकि हमारी कहीं आगे चलकर ऐसी भी तकलीफ़ ना हो जिस तरह से इसमें आया हुआ था। क्योंकि ऐसा होता है फ्रेंड कि हम लोग अगर खुले वायर को छोड़ देते हैं तो उस पर कहीं ना कहीं लग कर वो कट जाता है, टूट जाता है, तो वो चीज़ हमको नहीं करना है। हमको सही तरीके से करेंगे तो हमारे लिए यही फ़ायदा होगा। आज ये देख सकते हो वायरिंग पूरी खुली है तो इसमें हम लोग टेप लगा रहे हैं। क्यों लगा रहे हैं कि हमारा तकलीफ़ ना हो। तो चलिए मैं साइलेंसर के ऊपर जो हमारे नोजल है उसको खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड साइलेंसर के ऊपर मैं आ चुका हूँ। ये नोजल को मैं थोड़ा इसका नट जो है ढीली कर चुका हूँ और ढीली करके मैं थोड़ा सा इसको पाइप को निकाल लेता हूँ। पाइप निकाल कर मैं इसको नोजल को बाहर करता हूँ, देखता हूँ हमारे नोजल में क्या फोल्ड मिलता है। तो फ्रेंड सत्ताईस बहत्तर, बयालीस अड़तीस और इकतालीस सतहत्तर यानी फोर वन डबल सेवन जो हमारा folt code था उसके कारण ये तीनों कोड जनरेट हुए थे हमारी वोल्टेज के कारण। तो ये नोजल भी थोड़ी मुझे अच्छा नहीं है, ये नोजल भी ख़राब हो चुका है, तो नोजल भी मैं चेंज करूँगा इसका और नोजल चेंज कर कर दूसरी नोजल भी डालूँगा। ये नोजल देख सकते हैं काफ़ी ख़राब हो चुका है, तो मैं न्यू नोजल लाकर इसमें डालता हूँ और डालकर स्प्रे करके दिखाऊंगा आप लोगों को। और फ्रेंड एक भाई ने मुझे बहुत दिन पहले मुझे एक कॉल मैं ये कमेंट किया था मुझे कि भाई आपने कोड दिखाया नहीं कि इनएक्टिव हुआ कि नहीं हुआ। तो दोस्त मैं एक बात बता दूं आपको, अगर हमारा कोड जो है इनएक्टिव नहीं होगा तो प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगा। तो ये भ्रम में ना रहे दोस्त, आप जो काम देख रहे हैं आप प्लीज़ देखो, आप समझो उसको। तो फ्रेंड मेरे पास न्यू नोजल लेकर आ चुका हूँ। ये न्यू नोजल है हमारे पास, जो कि हमारी कंपनी ऑलरेडी मंगा कर रखती है, अपने पास स्पेयर में रखती है, ताकि हमारी कभी ऐसा प्रॉब्लम हो तो उसको हम सॉल्व कर सके फटाफट। तो हमारे पास स्पेयर में न्यू नोजल रखा हुआ था, तो ये न्यू नोजल है हमारे पास, तो न्यू नोजल मैं लगा लेता हूँ। और मैंने पहले भी बताया कि अड़तीस नंबर का रिंच लगेगा आपका, चाबी रिंच, ये नोजल खोलने के लिए आपको। अगर नहीं है तो सलाई रिंच जिसको बोलते हैं, पाइप रिंच भी बोलते हैं, उससे आप लोग खोल सकते हैं। तो मैं चलिए नोजल को फेस कर लेता हूँ और करके इसको पाइप को लगा लेता हूँ। चलिए नोजल पहले फेस नहीं करता हूँ, मैं पहले पाइप को लगाकर नोजल को बाहर कर लेता हूँ और यूरिया को जो है हमारी डोजिंग स्प्रे करा कर दिखाता हूँ। यूरिया स्प्रे करा कर दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को पता चल सके कि जो प्रॉब्लम था हमारा वो सॉल्व हो चुका है। तो हमारा इकतालीस सतहत्तर यानी फोर वन डबल सेवन के कारण हमारा बयालीस अड़तीस भी आया था, सत्ताईस बहत्तर भी आया था, जो कि यूरिया नहीं खा खाने के कारण आया था ये। तो चलिए मैं सबको देख सकते हैं, ये कवर पे मैंने टेपिंग लगा दी है और इसके ऊपर का भी कवर लगा कर मैं यूरिया स्प्रे करा कर आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए जो हमारा चौबीस और बारह का वोल्टेज था वो कंप्लीट हो चुका है। तो फिर से मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, चौबीस पॉइंट फाइव आ रहा है और दूसरे में भी दिखाता हूँ आप लोगों को।
कि बारह पॉइंट फोर फाइव आ रहा है, यानी हमारा वोल्टेज जो है सही हो चुका है। इसी में फ्रेंड फिर से मैं बता दूं, रेड में जो वाइट है उसमें 24 वोल्ट आनी चाहिए और रेड में ब्लैक जो है लकीर लगी हुई है उसमें हमारा 12 वोल्ट आनी चाहिए। और जो गियर के पास में फ्रेंड जो हार्नेस लगी हुई है, अगर उसके आगे जा रही है तो उसके आगे में हर गाड़ियों में चेंजिंग कर दिया है कंपनी, आप लोगों ने देखा भी होगा। तो चलिए मैं स्प्रे करके दिखाता हूँ आप लोग को, यानी डोजिंग करके दिखाता हूँ कि डोजिंग हमारी हो रही है कि नहीं हो रही है, स्प्रे कर रही है कि नहीं कर रही है। तो चलिए मैं स्प्रे करके दिखा देता हूँ आप लोग के, ताकि आप लोग की तसल्ली हो चुके हो सके कि हमारा जो फॉल्ट था यानी प्रॉब्लम था वो हमारा सॉल्व हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी गाड़ी अच्छी तरीके से स्प्रे कर रही है, हमने डोजिंग करा कर देख लिया, जो हमारा प्रॉब्लम था वो सही हो चुका है। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फ्रेंड आप लोगों को मैंने दिखाया था कि इकतालीस सौ चौहत्तर के कारण ये हमारा दो कोड एक्स्ट्रा हमारे जनरेट हुए थे, सत्ताईस बहत्तर बयालीस अड़तीस, जो कि 24 वोल्ट करंट नहीं जाने के कारण आया हुआ था। अब जब हमारी ये स्प्रे हो चुका है तो हमारा आप लोग को पता ही होगा कि हमारा प्रॉब्लम जब सॉल्व हो जाएगा तो कोड हमारी इनएक्टिव में हो जाएगी। तो फ्रेंड वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें आप लोग, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर जाना आप लोग, और चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना आप। और किसी फ्रेंड को डाउट है तो मुझे इंस्टाग्राम पे कॉल कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि आप मुझे वहाँ से कॉल मैसेज भी कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकूँ, जिससे कि आप लोग की तकलीफ़ ना हो। बहुत सारे फ्रेंड ऐसे भी हैं कि उनको तकलीफ़ होती है, क्योंकि भाई मुझे भी काम करना पड़ता है और मैं भी दूसरे के पास ही काम करता हूँ, खुद की कंपनी तो है नहीं, जिससे कि एनी टाइम आप लोगों को कॉल उठा सकता हूँ या कुछ जवाब दे सकता हूँ। थोड़ा टाइम लग जाता होगा मेरा और थोड़ा टाइम भी लग जाता है मुझे आप लोगों को जवाब देने में, क्योंकि मुझे भी काम करनी पड़ती है पूरे दिन। जो टाइम बचता है आप लोगों के लिए वीडियो बना लेता हूँ, ताकि जो आप लोग को प्रॉब्लम हो वो सॉल्व कर सके, आप लोग खुद से सॉल्व कर सके। तो मैंने यूरिया के ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाई है, आप लोग जाकर देख सकते हैं और उस वीडियो को देखकर आप लोग काम खुद से कर सकते हैं। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। डाउट हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे कॉल कर लेना। Bye all friend, thank you for watching.